हेलो एवरीवन, तो यार JEE Mains 2022 वाले बच्चे जो होंगे उनके तीन चार कॉमन डाउट्स होते हैं। सभी के दिमाग में ये डाउट्स चल रहे होते हैं कि यार जेई 22 की क्या डेट्स रहेंगी, क्या इस बार चार अटेम्प्ट होंगे, क्योंकि इस बार तो यार चार अटेम्प्ट हुए थे, तो क्या इस बार हमारे चार अटेम्प्ट होने वाले हैं, इसका रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होगा यार हमारा JEE Mains 2022 का। और लास्ट एक चौथा डाउट क्या रहता है बच्चे के, चौथा डाउट रहता है यार कि 75% वाला जो क्राइटेरिया है वो हमारा हटेगा या नहीं हटेगा। तो ये जितने भी तुम्हारे डाउट्स है वो इस वीडियो में तुम्हारे क्लियर हो जाने वाले हैं और जो ऑफिशियल डेटा है वही मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं। तो मेक श्योर कि आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कर रहे हो, जिससे कि ये जो चारों डाउट है आपके क्लियर हो जाए।
तो I hope
तो यार आप सभी की पढ़ाई बहुत ही अच्छे से चल रही होगी। अगर आप भी क्लास इलेवेंथ क्लास ट्वेल्थ के हो और इस साल अगर आपने यार जेई दिया था और इस साल सोच रहे हो कि आप ड्रॉप लेना चाहते हो और जेई 22 की प्रिपरेशन सारे बच्चे अगर करना चाह रहे हो तो आप सभी के लिए यार बहुत ही बड़ी न्यूज़ मैं लेकर के आया हूं, जो कि बहुत ही खुश वाली न्यूज़ है। मेरा कोड TRI10 यूज करते थे तो आपको 10% तो ऑफ मिलता ही था अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे, लेकिन Unacademy rise again special offer week में आपको मिलेगा और भी एक्स्ट्रा 10% ऑफ, और ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ 17 सितंबर तक ही वैलिड है। ये सब्सक्रिप्शन से आप अनलिमिटेड बैचेस में इनरोल कर सकते हो। ये बैचेस स्पेशली जेई 2022 की प्रिपरेशन को ध्यान में रखकर लॉन्च किए गए हैं, जो कुछ इस तरीके से हैं। बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं हमारे 20 सितंबर से। फाउंडेशन बैच जो हमारा IIT JEE 2024 के लिए है, rise 2.0 for class 11th JEE main and advance 2023, और Excel batch for droppers JEE main and advance 2022, और Junoon a JEE batch batch for droppers के लिए, और evolve 2.0 batch for class 12th JEE main and advance 2022। ये सारे बैच में आप सभी को ये सारे बेनिफिट्स मिल रहे होंगे। Unlimited access of plus subscription, India's top educators, interactive live classes, test series and quizzes, structured courses and PDF.
तो यार मेरे हिसाब से अगर आप IIT JEE 22 की प्रिपरेशन कर रहे हो तो इससे अच्छा मौका नहीं मिलने वाला सब्सक्रिप्शन परचेज करने का। तो यार अभी जाकर के आप सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हो और एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट जाके पा सकते हो। जा करके हमारा कोड यार TRI10 यूज करो और एक्स्ट्रा 10% जाकर के ऑफ पाओ। तो जल्दी से जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है वहां से जाकर के सब्सक्रिप्शन परचेज कर लो। यार सबसे पहले मैं बता देना चाहूंगा कि आप जो यार जेई 2022 के रजिस्ट्रेशन कब से स्टार्ट होंगे, तो यार आप सभी के जो रजिस्ट्रेशन है वो दिसंबर में स्टार्ट होंगे। दिसंबर के फर्स्ट या सेकंड वीक में आप सभी के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाने वाले हैं। सेकंड डाउट जो यार बच्चों के अंदर रहता है कि यार हमारे चार अटेम्प्ट होंगे या नहीं होंगे, क्योंकि भैया जेई 2021 तो हमारे चार अटेम्प्ट हुए हैं, तो क्या जेई 22 में भी रहेगा ऐसा ही कि ऐसा कि नहीं रहेगा। तो मैं आप सभी का ये डाउट क्लियर कर देना चाहूँगा।
इस साल भी जब हुआ था उन्होंने क्लियरली कह दिया था कि अब से हमारे चार अटेम्प्ट हमेशा होंगे, ठीक है। तो मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि यार कि आप सभी के चार अटेम्प्ट होने वाले हैं, ये मत सोचो कि यार दो ही अटेम्प्ट होंगे, ठीक है, आप सभी के चार अटेम्प्ट होने वाले हैं। तीसरा जो डाउट था यार कि 75% क्राइटेरिया वाला, तो ये क्राइटेरिया जो है यार 75 वाला आपका जो डाउट है दिमाग में, ये क्या है यार कि 75% क्राइटेरिया अगर आप सभी ने ड्रॉप लिया होगा, ठीक है, अगर मान लो आप जेई 2021 वाले एस्पिरेंट थे, आप ड्रॉप लिए हो, ठीक है, तो आप सभी के लिए तो यार 100% है कि 75% क्राइटेरिया आपके लिए रिमूव कर दिया गया है, ठीक है, यानी कि जो ड्रॉप वाले बच्चे हैं उनके लिए ये चीज़ रिमूव कर दी गई है। लेकिन जो जेई 22 देने वाले बच्चे हैं उन बच्चों के लिए यार अभी कुछ भी क्लैरिटी नहीं दी गई है कि आपका रिमूव होगा या नहीं होगा, क्योंकि यार जेई 2021 वालों का इसलिए रिमूव किया गया था क्योंकि इनके लिए बहुत सारे सिचुएशंस बने थे, क्लास टेंथ के बेसिस, क्लास इलेवंथ के बेसिस, इन सब बेसिसों पे इनको नंबर मिले थे, इस चक्कर में इनके लिए रिमूव कर दिया गया था। लेकिन जेई 22 वालों के लिए रिमूव करा जाएगा या नहीं, ये आप सभी को जैसे ही आता है अपडेट सबसे पहले हम बता रहे हैं। तीनों डाउट तो हमारे क्लियर हो गए, लेकिन सबसे बड़ा डाउट था यार कि चौथा, कि यार आप सभी का कब से एग्जाम स्टार्ट होंगे, क्या वो जनवरी में होंगे या फरवरी में होंगे, क्योंकि पिछले साल तो फरवरी से हुआ था, तो क्या इस साल भी फरवरी से ही होगा। तो मैं आप सभी को बता देना चाहूँगा कि आपका यार ये पक्का है कि फरवरी में ही स्टार्ट होने वाला है, ठीक है, ये पक्का है कि फरवरी में ही स्टार्ट होगा। और ये चले कैसे कि फरवरी के मान लो फर्स्ट वीक में आपका एग्जामिनेशन होता है, तो उसको एक महीने बाद जाकर के आपका सेकंड अटेम्प्ट होगा, एक एक महीने के इंटरवल ऑफ गैप में आपका थर्ड और फोर्थ अटेम्प्ट होता है। लेकिन अगर लॉकडाउन या ऐसा कुछ इशू हो गया तो भले ही आपका पोस्टपोनमेंट और ये सब वाली चीज़ें भी आ जाती हैं बीच में। तो ये सबको आपको टेंशन नहीं लेनी है कि यार आपका क्या होगा। आपके चारों डाउट I hope clear हो गए होंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आप सभी के लिए स्ट्रैटेजी वीडियोस भी आ रही होंगी कि आप सभी क्या जेई 2022 के लिए स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है JEE Mains के रिलेटेड हर चीज़ इस चैनल पे आपको मिलती है। तो जेई 22 वालों के लिए अभी अभी से स्टार्ट हम कर चुके हैं। सो मेक श्योर कि यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। लगभग आपको रोज एक ना एक वीडियो मिल रही होगी जेई 2022 के रिगार्डिंग। सो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सो बस यार, thank you for watching the video. जय हिंद, जय भारत।